Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज हम नया lace का डिज़ाइन बना रहे हैं pearl butterfly pearl cotton thread से। कुछ इस तरह से हमारे पास टू शेडेड का ये वाला कॉटन thread है। आप वन शेड भी ले सकते हैं, आप सिल्की thread भी ले सकते हैं, आप पैराशूट का thread भी यूज़ कर सकते हैं और आप अपने वूल के पैटर्न पे भी बना सकते हैं। बहुत ही ईजी डिज़ाइन है। बेसिकली हमारा आज का डिज़ाइन टू रोज़ पे बेसिस बेस करता है और इसके लिए हमें टू रोज़ बनानी है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। इस thread के लिए मैं वन पॉइंट ज़ीरो एम एम की हुक यूज़ करती हूँ। काइंडली जिन लोगों ने अभी अभी ट्यून किया है मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट और शेयर भी किया कीजिए। Thank you. सबसे पहले एज यूजुअल हमने अपने thread पे स्लिप नॉट ले लेना है और अपने फैब्रिक पर जहाँ पे भी आपने डिज़ाइन बनाना है, बेशक वो दामन है या दुपट्टे का पल्लू है, आप सबसे पहले उसके किनारों को फोल्ड करके प्रेस कर लेंगे या फिर आप उस पर तरपाई कर लेंगे। कुछ भी किसी भी तरह से फोल्डिंग के बाद ही आप अपना डिज़ाइन स्टार्ट करिए। सबसे पहले हमने स्लिप नॉट ले लिया है, जैसे आपको इजी लगता है आप स्लिप नॉट ले लें और फिर उसको अटैच करेंगे अपने फैब्रिक पे सिंगल crochet की हेल्प से। वन चेन का गैप लेते हुए वन फिर से सिंगल crochet बनाएंगे और इस तरह से एक बार फिर से हमने वन चेन का गैप लेते हुए मैक्सिमम वन चेन के गैप के ऊपर ही दूसरा सिंगल crochet बनाते जाना है। यहाँ पे हमें थ्री सिंगल crochet चाहिए वन चेन के गैप के साथ। साथ ही हम टू चेन का गैप लेंगे और डबल ट्रिपल crochet का बल लेते हुए मैक्सिमम यहाँ पे इस तरह से हम मेजर करेंगे। ये जो टू चेन का गैप बनता है वहाँ पे हम इसको ट्रिपल crochet बनाएंगे कुछ इस तरह से। कुछ इस तरह से बना लेने के बाद हम क्या करेंगे, टू चेन ले लेंगे और प्लस सेवन डबल crochet बनाएंगे इस ट्रिपल crochet के क्रॉस में। One two three four five six and this seven. Seven double crochet complete होने के बाद इसको हम इसके अपने ही डिस्टेंस पे अटैच कर देंगे। यहाँ पे कुछ इस तरह से, इस तरह से हमें डिस्टेंस लेने में आसानी होती है और इस तरह के डिज़ाइंस में हमें बेस रो की ज़रूरत नहीं होती है। फिर से हम वन चेन का गैप लेते हुए सिंगल crochet बनाएंगे और ये हमारा टू फ्लावर्स के सेंटर का गैप बनता है। आप चाहें तो इस गैप को बढ़ा सकते हैं, यानी कि आप सिंगल crochet की काउंटिंग को बढ़ा सकते हैं, चाहें तो आप इसको कम कर सकते हैं। ये कंपलसरी है और ये मैंने टू फ्लावर्स के सेंटर के गैप के लिए रखा है। कुछ इस तरह से हमारा ये पैटर्न बनेगा और इस पैटर्न के साथ हमने फर्स्ट रो बनानी है। फिर से हम टू चेन ले लेंगे, ट्रिपल crochet का बल ले लेंगे। मैक्सिमम टू चेन के गैप के ऊपर ही इस ट्रिपल crochet को हम ट्रिपल crochet करेंगे और फिर इस ट्रिपल crochet के क्रॉस में हम two chain plus seven double crochet बनाएंगे। One Two, three, four, five, six and this seven. और ये जो सेवन डबल Crochet होंगे और इनको हम इनके अपने ही डिस्टेंस पे अटैच कर देंगे कुछ इस तरह से। और फिर से सेंटर का गैप लेंगे और उसके बाद फिर से हम अपना नेक्स्ट पैटर्न बनाएंगे। इसी तरह से हमने इसको फर्स्ट रो को कंप्लीट करना है और फिर हम अपनी सेकंड रो पे आएंगे। कुछ इस तरह से ये हमारी फर्स्ट रो है और यहाँ पे हम मज़ीद बना के तो सेकंड रो पे आते हैं और आपको बताती हूँ कि कैसा बनेगा हमारा सेकंड डिज़ाइन। यहाँ पे हम सेकंड रो स्टार्ट करने के लिए thread को कट कर दिया है अपना। आपने जितनी लेंथ कंप्लीट करनी है फर्स्ट रो कंप्लीट करने के बाद thread को कट करके हम नए सिरे से स्लिप नॉट लगाएंगे और स्टार्ट करेंगे सबसे पहले वाले पॉइंट से जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। कुछ इस तरह से स्लिप नॉट के बाद हम पहले वाले गैप में हम इसको सिंगल Crochet कर देंगे। वन वन चेन के गैप के साथ चल रहे थे तो हम यहाँ पे वन चेन लेंगे और फिर नेक्स्ट वाले सिंगल Crochet के गैप में सिंगल Crochet बनाएंगे। वन चेन का गैप और यहाँ पे नेक्स्ट गैप में हम यहाँ आ जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास टू चेन थी तो इस टू चेन के क्रॉस में हमने टू सिंगल Crochet बना लेने हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हमने इसके एज पे जाना है। यहाँ पे जो हमने टू चेन ली थी तो हम पहले एक बार यहाँ पे एक सिंगल Crochet करेंगे और फिर हम ये जो हमारा एज वाला पॉइंट था जिस पे हमने two chain plus seven double crochet बनाए थे वहाँ पे हम एक बार सिंगल Crochet करते हुए थ्री चेन बना लेंगे, थ्री चेन। और इसी एक गैप में जहाँ पे हमने थ्री चेन बनाई है उसी में इसको सिंगल Crochet करेंगे। फिर नेक्स्ट वाले जो डबल Crochet के एज पे जो गैप्स हैं हमारे पास, नेक्स्ट वाले गैप में सिंगल Crochet करेंगे और इस सिंगल Crochet के साथ ही थ्री चेन करेंगे और इसी गैप में एक बार सिंगल Crochet करेंगे तो ये हमारे पास थ्री चेन का पीकॉट बनता जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट वाले गैप में फिर से सिंगल Crochet कर लेंगे। सिंगल Crochet के साथ पे हम थ्री चेन लेते हुए इसी में एक बार फिर से सिंगल Crochet करेंगे तो ये हमारा पीकॉट बन जाएगा। इसी तरह से हमने यहाँ पे जितने भी हमारे एजेस बनते हैं डबल Crochet के, उनके कुछ इस तरह से मैंने कंप्लीट किया है इसको। इन जितने भी डबल Crochet थे इनके एजेस पे जो गैप्स थे हमारे पास उनमें हमने पीकॉट बनाया है three chain plus single crochet के साथ। और यहाँ पे हमारे पास सिक्स टाइम ये पैटर्न वो बनी है पीकॉट्स। और ये जो लास्ट वाला फिर हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे हमने सिंगल Crochet से फिनिश किया है तो हम यहाँ पे ये जो इसके बिल्कुल साथ ही नेक्स्ट हमें सिंगल Crochet अवेलेबल है, जो गैप है वन चेन का, वहाँ पे हम इसको सिंगल Crochet करेंगे कुछ इस तरह से। और फिर हम वन चेन का गैप लेते हुए नेक्स्ट वाले सिंगल Crochet के गैप में सिंगल Crochet करेंगे। इस तरह से हम इसको वन चेन के साथ यहाँ पे आएंगे। ये जो हमारी टू चेन की गैप बनी हुई है फर्स्ट रो की, उसमें हम टू सिंगल Crochet करेंगे, वन और ये टू, टू सिंगल Crochet के साथ एक बार सिंगल Crochet करेंगे। ये जो हमने पेटल के लिए टू चेन बनाए हुए हैं वहाँ पे हम एक बार सिंगल Crochet करते हुए उसके एज पे जाएंगे और ये हमारा इसके एज पे एक बार सिंगल crochet हो गया और इस सिंगल crochet के साथ थ्री चेन बनाएंगे। थ्री चेन को इसी गैप में जहाँ पे हमने पहले सिंगल crochet किया वहीं पे सिंगल crochet करेंगे। इसी तरह हम नेक्स्ट में चले जाएंगे और सिंगल crochet करेंगे और थ्री चेन बनाएंगे। इस थ्री चेन को हम इसकी इसी गैप में एक बार सिंगल crochet कर देंगे। इस तरह से ये हमारा पीकॉट बनता जाएगा और नेक्स्ट में फिर चले जाएंगे सिंगल crochet करते हुए थ्री चेन बनाएंगे और इसी में इसको सिंगल crochet करेंगे और यहाँ पे हमारे पास सिक्स पीकॉट्स कंप्लीट बनेंगे। यहाँ पे कुछ इस तरह से इसको कंप्लीट करेंगे तो सिक्स हमारे पास पीकॉट्स बन जाएंगे। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब लास्ट वाला सिंगल पीकॉट बनाएंगे तो यहाँ पे इस गैप को क्रॉस करते हुए यहाँ पे नेक्स्ट वाली ये जो हमारी वन चेन की गैप है इसमें हम इसको कंप्लीट को सिंगल crochet कर देंगे। बस इसी तरह से आपने पैटर्न को रिपीट करना है। इसमें किसी किस्म की कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। ट्राई ज़रूर करना है आपने। मैं आपको थोड़ी सी इसकी लेंथ बना के शो कर दूं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि हमारा डिज़ाइन बनने के बाद कितना खूबसूरत नज़र आता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये हमारे फ्लावर्स बन रहे हैं, वन साइडेड फ्लावर्स हैं और बेसिकली हमने इनको टू रोज़ के साथ बनाया है और बहुत ही खूबसूरत नज़र आते हैं बनने के बाद। और ये टू टोन में हमने thread यूज़ किया है तो उससे और भी ज़्यादा खूबसूरती आती है और हमारा डिज़ाइन इन्हेंस होता है। जब भी आप मल्टी कलर का thread यूज़ करते हैं या टू टोन का thread यूज़ करें, आप हमेशा लाइट कलर्स में यूज़ करें। लाइट टू डार्क में जब जाता है तो बहुत ही खूबसूरत आता है। जब डार्क कलर्स के हम मल्टी कलर्स यूज़ करते हैं तो उससे आपके डिज़ाइन की वो खूबसूरती और शाइनिंग नहीं आती है। कुछ इस तरह से हमारा डिज़ाइन नज़र आता है, बहुत ही खूबसूरत है। बनाइएगा ज़रूर, ट्राई ज़रूर किया कीजिए, नई नई चीज़ें मुझसे भी शेयर किया कीजिए। और आप इन पीकॉट्स की जगह पे पर्ल या फिर क्रिस्टल के beads भी ऐड कर सकते हैं। एक बार हम इसको इस तरह से देख लेते हैं। इस तरह के डिज़ाइंस आप जब अपनी शर्ट के दामन पे बनाते हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और दुपट्टे के पल्लुओं पे बनाएं तो भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और स्पेशली ये जो फ्लावर्स वाले हमारे पीकॉक्स वाले डिज़ाइंस होते हैं ये आपके टेबल cover के कॉर्नर्स पे इंतहाई खूबसूरत लगते हैं। और इनके बाद आपके जो पैटर्न्स होते हैं, फैब्रिक होता है, आपका आउटफिट होता है, बहुत ही खूबसूरत हो जाता है। इसी डिज़ाइन को आप अपने कॉटन thread की बजाय सिल्की thread से यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं, पैराशूट का thread ले सकते हैं और आप अपने वूल के thread पे से भी बना सकते हैं। I hope कि आज का डिज़ाइन आपको पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी नए डिज़ाइन के साथ। अल्लाह हाफिज़।